जारकन में विदानसवा जुनाफ की नतीजों के बाद अब नए अध्याई की शुरुवात हो गई है क्योंकि सूबे में बीज़ेपी का कमल मुर्जा देया है और कॉंग्रेस जेम्म गडबंधन की जीत हुई है सेंदाली सीटों के साथ महागर बंदन ने जीत का परचम लहराया है जिसके साथ ही हेमन सोरेन के सीम बनने का रास्ता साफ हो गया है अब जल्दी हेमन सीमपत की शपत लेंगे और इसके साथ ही उन पर जारकन के विकास की जिम्यदारी आ जाएगी वह उनके सामने कुछ चुनौतिया भी होंगी तो क्या है वो चुनौतिया आईए देखते हैं जारकन प्रकरतिक संसाधनों का धनी राचे हैं यहां प्रचूर मात्रा में खनिच संपता पाई जाती है लेकिन बावजूद इसके जारकन आज भी करीब राचे है जिस पर 85,000 करोल का कर्ज बखाया है ऐसे में भावी सीम हेमन सुरेन के सामने ये सबसे बड़ी चुनौती है दरसल आज जारकन कर्ज में ढूबा हुआ है जारकन सरकार पर इस वक्त 85,234 करोल का कर्ज है 2014 में जब रगवर्दास ने सरकार संभाली थी तब राचे पर 37,993 करोल का कर्ज था लेकिन बीजबी के राच में कर्ज और तेजी से बढ़ा ऐसे में मुख्य मंत्री बनने के बाद हेमन सुरेन के सामने इस कर्ज को कम करने की चुनौती होगी वह सुरेन के सामने अगली चुनौती गरीब राज्य का टैग हटाना है साल 2000 में बिहार से अलग होने के बाद जार्खन के माथे पर गरीब राज्य का टैग लगा हुआ है इस राचे में अब भी 36.96 प्रतिशत से ज्यादा आवादी गरीबी रेखा के नीचे जीवन यापन करती है गरीब राज्य के टैग से ज्यार्खन को निचात दिलाना भी हेमन सुरेन के लिए चुनौती है वही अगली चुनौती है खाद्यान की कमी गुदूर करना भुक को लेकर ज्यार्खन सुर्ख्यों में रहा है आखडू की बात करें तो ज्यार्खन को हर साल करीब 50 लाग मिट्रिक टन ख़द्यान चाहिए मगर यहां बहतर से बहतर स्थिती में भी 40 लाग मिट्रिक टन ही उत्पादन हो पाता है इस 10 लाग मिट्रिक टन के अंतर को फरपाना हेमन सुरेन के लिए चुनौती है वही मुख्य मंत्री बनने के बाद हेमन सुरेन के सामने राजे की युवाओं को रोजकार देने की प्रमुक चुनौती होगी वजा है कि ज्यार्खन देश के सर्वादिक बेरोजकारी वाले राच्यों में शुमार है इस साल अप्रल में आई रिपोर्ट के मुताबिक ज्यार्खन देश के उन 11 राच्यों में शामिल है जहां बेरोजकारी के दर सर्वाधिक है ज्यार्खन में हर 5 युवाओं में एक बेरोजकार है ऐसे में रोजकार उपलब्द कराना हेमन के लिए बड़े चुनोती है इसके अलावा सुरक्षा का मुता भी काफी बड़ा है तो इन तमाम चुनोतियों का सामना हेमन सुरेन कैसे करते हैं ये आने वाले पान सालों में सब के सामने होगा बीबिलाइफ के रिपोर्ट